वेल्कम फ्रेंड्स बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का इस्टेटिवित ग्यान प्रकास में दो पैडाम ऐसे हैं जो कि जारी हो चुके हैं और एक पैडाम जारी होने की सुचना प्राप्त ही है तीनों ही रिजल्ट आपके काफी इंपॉर्टेंट है और इसलिए यह आयोग ने अपनी सहमती प्रदान कर दी है सबसे वड़ी बात है दूसरी बात यह है कि इसके पेपर लीक के प्रकरण के बारे में जो कुछ अरचने थी वो लगभग दूर हो चुकी है या उसे एवाइड करके इसका पैडाम अगले सब्ता जारी करने की सुचना प्राप्त दूरी यह मतलब यह कि बुधवार तक हो सकता है कि उसके पहले ही आपको इसका रिजल्ट मिल सकता है इसके बारे में तो यहाँ पर यूपीएस्टी का रिजल्ट जारी कर दिया गया है और यह तस्बीर आप ध्यां से देखिए यह तस्बीर है टौपर दोजार अठार सीर्स अस्थान हासिल किया है संग्लोग सिवाय आयोग ने सुक्रवार को परिचा परड़ाम खोशित कर दिया है और फ्रेंट्स आपको यह भी बता दें कि इस परड़ाम के आधार पर आईएस आएफस आईपीएस और अन्य केंद्री सिवाओं गुरूप ए और गुरूप बी के लिए चैन होता है महिलाओं में भौपाल के सिष्टी जैन देश्मुक ने पहला अस्थान हासिल किया है हाला कि संपूर्ण सुची में उनका जो अस्थान है वो पांचवा है फ्रे इसके जुनेद अहमद उसके बाद हैं स्रयांस कूमत और पाचवे स्थान पर महिलाओं में प्रत्थमस्थान प्राप्त और आलोवर पाचवे स्थान पर सिष्टी जैन देश्मुक जो की भौपाल करने वाली है छटे स्थान पर सुभम गुपता साथ वे पर करनती वन्रे अगर आपके सपने बुलंद हैं और अगर आप हौसला के रखें तो आप भी एक दिन यूपियस सीख में टॉप कर सकते हैं क्योंकि जितने भी लोग की सुची में सामिल है आलोवर सब इंसान ही है तो अब यह बात करते हैं एल्टे रिजल के बारे में तो यह दूसरा और अफसोस की बात है कि 23 अभ्यर्थी परिशा में सामिल होते हैं कुल रिखती थी एक लेकिन कटाफ को क्रास नहीं कर सके और फिलाल यह पदभरा नहीं जाएगा और इसी के साथ बात करें तो यहां पर संगीत भी से महिला साका में कुल 1935 अभ्यर्थी उपस्तित हुई थ साथ कुल मिला के साथ रिखतियां थी और इसके साथ एक साथ अफिरतों का चैन और वबंदी कोप से किया गया है और इसे जो है आयो की वेबसाइट और कारले की सुचना पट पर चस्पा कर दिया गया है अब आगे चलकर जो मूल अविलेक हैं उनका सत्यापन होगा अगर स सब को सही पाया गया तो इनको नियुक्ति प्रदान कर दी जाएगी अब तक की अपडेट मिलते हैं आप से कल सुपर मार्निंग न्यूज में तब तक के लिए आगया दीजिए नमस्कार जैहिंद